उत्तर प्रदेश की जनपा साजहापुर के खुटार तिकुनिया में भेंकर हाथसा होने से बचा अपराहन लगभग एक बजे खुटार तिकुनिया मेन मार्केट में सैक्रों लोगों के मद्ध सैक्रों की जान जाने से बच गई आपको बताते चले की सुरेश नाम के विक्त की दुकान खरी मार्गेट के मध्य है सुरेश ने किसी पात्र में कुछ सामान रखकर गैस चूला जला दिया था महीं चूला जलता छोड़ सुरेश दायबाय हो गया महीं थोड़ी देर में सिलंडर की सप्लाई की ओर से आग निकलने लगी सिलंडर से चूले की तरफ लगने वाला पाइप भी चलने लगा सिलंडर के उपरी साइड से गैस निकलने के साथ आग प्रजोलित हो गई महीं बड़ी तेजी से आग बढ़ती गई वहाँ पर भीड भार युक्त जगहत थी भीड से लोग चिलाने लगे भागो भागो सिलंडर फटने वाला है सिलंडर फटने वाला है तभी कुछ हिम्मती लोग और हमारे अखंड भारत न्यूस चैनल के ब्यूरो चिव अर्विन सक्सेना ने बाल्टी उठाकर और पास में पड़ी मौरंग को भर कर फेकने लगी और साथ ही सभी से तूर हटने का आग रह किया वहें देखा देखी में अन्य पंकत सुरेश लोग भी आ गए वह भी बाल्टी में मौरंग भर कर आग की तरफ फेकने लगे वहें एक घंटे की कड़ी मसकत से आग को मौरंग से बिलकुल धक दिया गया वहें एक बड़ा हाथसा होने से बच गया अन्य था अगर सिलंडर फट जाता तो आस पास के लोगों के सासा जान और माल का भी बहुत बड़ा नुकसान हो सकता था अखान भारत न्यूस के लिए आरविन सक्सीना की रिपोर्ट साजहापूर उत्तर प्रदेश के जनपा साजहापूर में दिनांग 9 दिसंबर 2021 को प्रभिन कुमार सोलंकी थाना प्रभारी निरेच्छ कट्रा के नेतत में थाना कट्रा पुलिस टीम दरा मुख्बिर की सूचना पर कोरियान मोहले से खुदागन रोड नहर पुलिया के पास से पुलिस मुटबेड के दरान अभिक्त कल्लूपुत्र मोहिन पुत्र बाबू निवासी मुगलान कस्बा वा थाना कट्रा जनपा साजहापूर अजय पुत्र रामदास निवासी मुलगान कस्बा थाना कट्रा जनपा साजहापूर को गिरफतार किया गया साथी अभिक्त सानू मौके से फरान होने में सफल रहा वहीं अभिक्तों के कबजे से एक एक अधत तमंचा 315 बोर एक अधत खोखा कार्तूस, एक अधत जिन्दा कार्तूस, 300 बंदराबूर, नाजायज वा चूरी किये गये माल, एक अधत चैकेट, एक पाना, एक राट स्टेपनी वा एक टुलूपम बरामत किया गया वहीं संबन में थाना कट्रा पर वैधानी कारवाई की जा रही है अधत भारत म्यूज के लिए अर्विन सक्सीना की रिपोर्ट सहाजाँपूर